बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा टॉपिक है नाइन्थ केमिस्ट्री का चैप्टर नंबर फोर का ionic bond. What is bond वो हम पहले पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे उसकी type ionic bond. Ionic bond में बेटा एक एटम अपना एक इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र करता है, दूसरा उसको ले लेता है, और इनके नतीजे में जो बॉन्ड बनता है उस बॉन्ड को हम ionic bond पढ़ते हैं। देखते हैं जी क्या डेफिनेशन है जी। दी बॉन्ड, ऐसा बॉन्ड विच इज फॉर्म्ड जो कि बनता है बाय कंप्लीट ट्रांसफर, मुकम्मल तौर पर मुंतकिल होने की वजह से। क्या? इलेक्ट्रॉन कहाँ से? फ्रॉम वन एटम, एक एटम से कहाँ पर? टू अनदर एटम, यानी एक एटम अपना इलेक्ट्रॉन देता है, दूसरा उसको ले लेता है। Is called ionic bond, is called. For example formation of NaCl, sodium chloride की जो फॉर्मेशन है वो ionic bond की एग्जांपल है। अगर एग्जाम में शॉर्ट क्वेश्चन आ जाए कि define ionic bond, give example, तो आप यही लिखेंगे the bond which is formed by complete transfer of electron from one atom to another atom is called ionic bond. Example formation of NaCl। आज हम देखेंगे जी NaCl किस तरह बनता है। देखें जी हमारे पास सोडियम एटम है, सोडियम एटम, सोडियम एटम क्या है जी? ये Na, और इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है जी? Atomic number 11। Atomic number 11 का मतलब है इसके अंदर 11 प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन है, और जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं उतने ही प्रोटॉन होते हैं। अगर हम इसका यहाँ स्ट्रक्चर बनाना चाहें तो देखें ज़रा, ये हमारे पास इसका न्यूक्लियस हो गया, ये फर्स्ट शेल, ये सेकंड शेल और ये थर्ड शेल, यानी ये सोडियम का मैं यहाँ इसको शो कर देता हूँ। ये फर्स्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन आ गए जी, सेकंड में एट आ गए, तो तीन चार पाँच छः सात और आठ, और एक इलेक्ट्रॉन बचा वो इस वैलेंस शेल में आ गया। अगर हम इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखें, पहले शेल में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे में आठ, तीसरे में एक इलेक्ट्रॉन। अब इस सोडियम के एटम की कोशिश है कि मेरा ऑक्टेट कंप्लीट हो जाए। हमने पढ़ा था कल वाले लेक्चर में कि दुनिया में हर एटम की कोशिश है कि काश मेरी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है नोबल गैसेस जैसी हो जाए। यानी ये सोडियम की विश है इस वक्त कि काश इसके वैलेंस शेल में आठ इलेक्ट्रॉन हो जाए। अब इसका जो आखिरी शेल है, ये वाला जो लास्ट शेल है, इसके अंदर एक इलेक्ट्रॉन है, तो क्या इसको कोई सात इलेक्ट्रॉन दे देगा? That is not possible. फिर हमने ये भी पढ़ा था कि जिनके वैलेंस शेल में एक, दो या तीन यानी चार से लेस इलेक्ट्रॉन हो, उनकी ट्राई होती है कि वो हम उस इलेक्ट्रॉन को लूज कर दें। अब सोडियम जो है अपना ऑक्टेट बनाने के लिए, अपने आप के वैलेंस शेल में आठ इलेक्ट्रॉन लाने के लिए सात तो किसी से इलेक्ट्रॉन ले नहीं सकता, ना कोई इसको देगा, तो ये अपना एक इलेक्ट्रॉन लूज कर देता है। जब ये अपना एक इलेक्ट्रॉन लूज करता है, सपोज तो ये इसकी जो फर्दर जो शेप बनती है वो कुछ इस तरह की है। देखें जी, ये फर्स्ट शेल में वही दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे में आठ, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ। ये जो आठवां इलेक्ट्रॉन था, जब ये आखिरी शेल वाला जो नेक्स्ट जो इलेक्ट्रॉन था ये वाला, जब ये इलेक्ट्रॉन इसने लूज़ किया, इसने क्या कर दिया जी, इलेक्ट्रॉन लूज इलेक्ट्रॉन। ये हमने यहाँ लिख देते हैं, एक इलेक्ट्रॉन इसने लूज़ कर दिया। ये ई के ऊपर जो नेगेटिव डालते हैं ये उसका चार्ज लिख रहे होते हैं, E for electron, negative mean यानी उसका चार्ज। एक, एक इलेक्ट्रॉन लूज़ किया तो जब ये इलेक्ट्रॉन जैसे यहाँ से ये लूज़ हुआ तो ये जब इलेक्ट्रॉन निकल गया तो शेल भी खत्म हो गया, शेल खत्म हो जाएगा ना। अब यहाँ देखें ये दो शेल हैं, सिर्फ के शेल है और ये एल शेल है, जबकि यहाँ पर ये के था, एल था, उसके बाद ये एम था। अब ये एम शेल वाला जो इलेक्ट्रॉन था उसने लूज़ कर दिया, तो अब इसके ऊपर जो चार्ज है वो पॉजिटिव आ जाएगा, ये आयन बन जाएगा। अब इसकी जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है ये टू एट बन जाएगी। क्यों? एक जो इलेक्ट्रॉन जो एक्स्ट्रा था वो इसका लूज हो गया। अब ये सोडियम एटम से क्या बन गया? आयन। ये था इस वक्त एटम, जब इसने एक इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया, अब ये किस में कन्वर्ट हो गया जी? आयन में। कैसे? बाय लूजिंग इलेक्ट्रॉन। अब इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया। अब अगर देखें ये वाला सोडियम जो आयन है ये अपने आप को ज़्यादा स्टेबलाइज फील कर रहा है। रीज़न, अब इसके वैलेंस शेल में काउंट करें कितने इलेक्ट्रॉन है, one two three four five six seven eight. इसके वैलेंस शेल में आठ इलेक्ट्रॉन हो गए। और अगर ओवरऑल देखें तो इसकी जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो नियॉन जैसी हो गई है, जैसे नियॉन की थी। नियॉन में ऐसे ही होता है, पहले शेल में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे में आठ इलेक्ट्रॉन। अब ये अपने आप को बड़ा सिक्योर फील करता है, बड़ा स्टेबलाइज फील करता है। एक बात होगी। दूसरी तरफ अगर हम आए तो हमारे पास क्लोरीन एटम है जी। हम इसकी बात करते हैं जी क्लोरीन एटम की। क्लोरीन एटम, उसको हम सी एल से शो करते हैं, उसके सिंबल। उसका एटॉमिक नंबर होता है जी सेवनटीन। हम ये क्लोरीन का एटम बनाते हैं जी, यहाँ उसका स्ट्रक्चर बनाएं। ये उसका न्यूक्लियस हो गया जी, ये पहला शेल, ये दूसरा शेल, ये तीसरा शेल। पहले शेल में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे में आठ, दो तीन चार पाँच छः सात आठ, दस हो गए। बाकी सात बच गए, वो तीसरे में आ जाएंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात। अब ये जी हमारे पास क्लोरीन एटम है, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है जी, पहले शेल में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे में आठ, तीसरे में सात।
अब इसके वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है क्लोरीन के? सात। अब ये भी क्या चाहता है? स्टेबिलिटी। स्टेबिलिटी से मुराद electronic configuration of noble gases. Noble gases से मुराद कि ये चाह रहा है कि इसके वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएं? आठ, यानी ऑक्टेट कंप्लीट हो जाए, ऑक्टेट रूल अप्लाई हो जाए। कल हमने डेफिनेशन पढ़ी थी, what is octet rule? The attaining of eight electron in the valence shell is called octet rule. अब ये सात इलेक्ट्रॉन, दूसरा हमने कल ये भी पढ़ा था कि अगर किसी एटम के वैलेंस शेल में पांच से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन हो, छः हों, सात हों, आठ हों, तो उसकी कोशिश होती है वो किसी से इलेक्ट्रॉन गेन कर ले। तो अब इसके वैलेंस शेल में सात इलेक्ट्रॉन हैं, ये एक इलेक्ट्रॉन गेन करना चाहता है अपने आप को स्टेबलाइज करने के लिए। तो होता क्या है जी, ये एक इलेक्ट्रॉन कहाँ से लेता है? वो जो सोडियम ने एक इलेक्ट्रॉन लूज़ किया था, ये वाला जो सोडियम ने एक इलेक्ट्रॉन लूज़ किया था, ये क्लोरीन वही इलेक्ट्रॉन गेन कर लेता है। यानी सोडियम अपना एक इलेक्ट्रॉन क्लोरीन को दे देता है, वो उससे दे के खुश हो गया, उसका ऑक्टेट कंप्लीट हो गया। जब वो इलेक्ट्रॉन इसको मिला, ये लेके खुश हो गया, इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट हो गया। अब जो है इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या बनेगा, हम यहाँ लिख लेते हैं जी। इसने क्या किया जी, गेन वन इलेक्ट्रॉन। अब इसकी कुछ शेप इस तरह बन जाएगी, ये फर्स्ट शेल, सेकंड शेल, थोड़ा सा इसको सेट कर लें, ये सेकंड शेल जी, और ये इसका थर्ड शेल। इलेक्ट्रॉन देखें जी, फर्स्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन थे, फिर आठ हो गए, दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात, और एक जो अभी भी इसने लिया ये आठ। अब इसका ऑक्टेट कंप्लीट हो गया। अब इसकी जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, अब ये क्लोरीन एटम से किस में चेंज हो गया, आयन में। अब इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा और इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी टू एट एट। पहले क्या थी सेवन, एक इलेक्ट्रॉन का इजाफा हो गया। तो ये पहले क्या था जी, हमारे पास क्लोरीन एटम था। अब ये इलेक्ट्रॉन गेन करने के बाद किस में चेंज हो गया, क्लोरीन आयन में, या इसको हम क्लोराइड आयन कहते हैं। क्या कहते हैं जी? अब जब सोडियम ने अपना एक इलेक्ट्रॉन लूज किया और क्लोरीन ने एक इलेक्ट्रॉन गेन किया, अब देखें जी जो नेट हमारे पास रिजल्ट आता है, ज़रा इसको हम यूं भी लिख सकते हैं कि सोडियम था जी, सोडियम के वैलेंस पहले शेल में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे में आठ, तीसरे में एक। सोडियम ने क्या किया जी, एक इलेक्ट्रॉन लूज किया, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया। ये लूज वाला इलेक्ट्रॉन हमेशा आप राइट साइड पे लिखेंगे, जो कोई एटम इलेक्ट्रॉन गेन करता है उसको आप हमेशा लेफ्ट साइड पे लिखते हैं। इसने एक इलेक्ट्रॉन लूज किया, ये बन गया जी टू एट। अब क्लोरीन ने क्या किया, वही एक इलेक्ट्रॉन जो उसने लूज किया था इसने गेन कर लिया। गेन वाला हमेशा आपने इस साइड पे लिखना है। गेन करने के बाद इसके ऊपर आ गया जी नेगेटिव चार्ज।
इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन थी टू एट सेवन, अब ये बन गई टू एट एट। अब सोडियम अपना एक इलेक्ट्रॉन लूज करने के बाद और जो क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन गेन करने के बाद इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया, इसके ऊपर नेगेटिव। जब ये आयन की फॉर्म में आ जाते हैं, यानी सोडियम अपने आयन की फॉर्म में आ गया, क्लोरीन अपने आयन की फॉर्म में आ गया, जब ये आयन की फॉर्म में आते हैं इनके दरमियान में एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन पैदा हो जाती है। आपस में दोनों के आपस में मिलने के लिए कशिश की कुव्वत पैदा हो जाती है। क्यों? अपोजिटली चार्ज हो गए। ये सोडियम आयन और क्लोराइड आपस में उस इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की वजह से एक दूसरे के साथ ज्वाइंट हो जाते हैं और नतीजे के तौर पर क्या बनता है जी? सोडियम क्लोराइड, और इस तरह ये एक ionic bond डेवलप हो जाता है। अमूमन जो है पीरियाडिक टेबल में अगर हम देखें, हमारे पास जो ग्रुप वन वाले वो एलिमेंट्स हैं जिनके वैलेंस शेल में एक इलेक्ट्रॉन होता है। Helium, sorry hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium, सब के वैलेंस शेल में एक एक इलेक्ट्रॉन है। तो उनकी क्या ट्राई होगी कि वो इलेक्ट्रॉन को लूज करें। इसी तरह जो हमारे पास ग्रुप टू है उसके वैलेंस शेल में दो दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो उनकी भी ट्राई होती है कि इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएं, लूज हो जाएं। और इसी तरह जो हमारे पास ग्रुप थ्री है उसके वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, थ्री थ्री होते हैं, तो उनकी भी ट्राई होती है कि वो इलेक्ट्रॉन लूज कर दें। इसी तरह अगर हम पीरियाडिक टेबल में देखें, हमारे पास ग्रुप जो है फिफ्टीन और ग्रुप सिक्सटीन और ग्रुप सेवनटीन, सेवनटीन हेलोजन्स है, ग्रुप सिक्सटीन, ग्रुप फिफ्टीन। फिफ्टीन के वैलेंस शेल में जो हेलोजन्स होते हैं इनके वैलेंस शेल में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं। ग्रुप सिक्सटीन के वैलेंस शेल में छः इलेक्ट्रॉन होते हैं, ग्रुप फिफ्टीन के वैलेंस शेल में पाँच इलेक्ट्रॉन। तो इनकी कोशिश होती है ग्रुप फिफ्टीन वालों की, इनके वैलेंस शेल में पांच इलेक्ट्रॉन है ना, ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए इनको कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए, तीन। ये इलेक्ट्रॉन तीन लेने की कोशिश करते हैं। ग्रुप सिक्सटीन के जो एलिमेंट्स हैं उनके वैलेंस शेल में छः इलेक्ट्रॉन होते हैं, अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए उनको कितने चाहिए, दो, तो वो दो इलेक्ट्रॉन गेन करने की कोशिश करते हैं। ग्रुप सेवनटीन के जो एलिमेंट्स हैं उनके वैलेंस शेल में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं, जिसकी एग्जांपल अभी हमने क्लोरीन देखी, तो इनकी ट्राई क्या होती है कि इनको एक इलेक्ट्रॉन मिल जाए। अब देखें ये एक इलेक्ट्रॉन लूज करना चाहता है, ये वाला ग्रुप वन जो है इसके वैलेंस शेल में एक इलेक्ट्रॉन होता है, ग्रुप फर्स्ट के एलिमेंट्स के वैलेंस शेल में एक इलेक्ट्रॉन होता है।
इसमें चार इलेक्ट्रॉन नहीं होते?
अब ये एक लूज करना चाहते हैं और ये ग्रुप सेवनटीन वाला एक लेना चाहते हैं, तो हमेशा ग्रुप वन जो है किसके साथ कंबाइन होता है।
सेवनटीन।
अब आज की अगर हम देखें, ये जो हमारा सोडियम है ये ग्रुप वन से बिलोंग करता है, किस ग्रुप से, फर्स्ट से, और क्लोरीन जो है ये ग्रुप सेवनटीन से बिलोंग यानी हेलोजन से बिलोंग करता है।
सेवन से।
तो इनकी प्रेफरेंस होती है, कोशिश होती है ग्रुप फर्स्ट के एलिमेंट किसके साथ कंबाइन होते हैं।
सेवनटीन।
इसी तरह ग्रुप टू वाले, इनके पास दो इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा हैं, ग्रुप सिक्सटीन वाले के पास दो, दो की कमी है, तो ये वाले इनके साथ मिलने की कोशिश करते हैं। सिमिलरली ग्रुप तीन वालों के पास तीन इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा हैं, और ग्रुप 15 वाले के पास तीन इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो ये इसके साथ मिलने को प्रेफरेंस करते हैं। तो यूँ पीरियाडिक टेबल में ग्रुप वन टू थ्री जो है इलेक्ट्रॉन लूज करने की सलाहियत रखते हैं और they want to combine with that three groups that is the 15, 16 and 17, उनके साथ मिलने को वो तरजीह देते हैं। इस तरह जो है हमारे ग्रुप्स के जो एटम हैं वो दूसरे ग्रुप के एटम के साथ कंबाइन होते हैं थ्रू ionic bond. जी, कोई बात इसमें समझ ना आई हो?
इसमें फोर इलेक्ट्रॉन किसी में नहीं होता।
फोर इलेक्ट्रॉन जो हैं वो ग्रुप। जी, अब हम इस टॉपिक की आप ये तो था मैंने एक जनरल ओवरव्यू दिया, कॉन्सेप्ट के बारे में बताया। अब आपकी बुक में देखते हैं कि क्या इस यहाँ से इसको किस तरह आपने याद करना है, इसमें क्या क्या वर्ड्स दिए गए हैं। देखें जी, ये पेज नंबर सिक्सटी है, ionic bond. The elements of group one and two being metals. Group one और टू के जो एलिमेंट्स होते हैं ये क्या होते हैं? मेटल्स होते हैं। Have tendency to lose their valence electron, और उनकी क्या ट्राई होती है कि वो अपना इलेक्ट्रॉन लूज कर दें। फॉर्मिंग, जब दो इलेक्ट्रॉन या एक इलेक्ट्रॉन लूज कर देंगे तो कौन सा चार्ज आ जाएगा? Positive. Forming positively charged ion. Whereas non metals, non metal कौन से होते हैं? ग्रुप 15, ग्रुप 16, ग्रुप 17 को हम नॉन मेटल्स बोलते हैं, यानी ये मेटल नहीं होते हैं। Have tendency to gain और एक्सेप्ट the electron, इनके पास सलाहियत होती है इलेक्ट्रॉन गेन करने की। ज़ाहिर है जिसके वैलेंस शेल में पाँच इलेक्ट्रॉन है तो वो कहता है तीन और मिल जाएं। जैसे ग्रुप 16 वाला था उसके जो है वैलेंस शेल में छः इलेक्ट्रॉन होते हैं, वो कहता है मुझे ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए दो और मिल जाएं। और जो हेलोजन है उसके वैलेंस शेल में सात इलेक्ट्रॉन है, वो कहता है मुझे एक इलेक्ट्रॉन मिल जाए। तो ग्रुप वन टू थ्री लूज करने की सलाहियत रखते हैं, ग्रुप सिक्सटीन सेवनटीन जो है वो गेन करने की सलाहियत रखते हैं। जब वो गेन करेंगे तो कौन सा चार्ज आ जाएगा? Negative. They are electronegative elements with high electron affinities. कहते हैं ये जो होते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स हैं, कौन से वाले? हेलोजेंस, ग्रुप 17 वाले, 16 वाले, इनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है। कल पढ़ा था ना इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है? The ability of an atom to attract the shared pair of atom towards itself in a molecule. तो ये जो ग्रुप 17 वाले जो स्पेशल हैं इनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है, ये शेयर्ड पेयर को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की सलाहियत ज़्यादा रखते हैं और ये इलेक्ट्रॉन के लिए भी एफिनिटी ज़्यादा रखते हैं। If atom belongs to these two different group, अगर कोई एटम जो है इन दो ग्रुप से बिलोंग करते हो, जैसे ग्रुप फर्स्ट और ग्रुप 17। अब ग्रुप 1 वाला इलेक्ट्रॉन 1 लूज करना चाह रहा है, ग्रुप 17 वाला एक इलेक्ट्रॉन लेना चाह रहा है। Metal and non metal are allowed to react, ये आपस में रिएक्ट करते हैं। केमिकल बॉन्ड इज फॉर्म, तो इसके नतीजे में क्या बनता है? Chemical bond. अब आगे इसकी डेफिनेशन आ गई, जो अगर आप यही जो सबसे पहले मैंने लिखी थी, the type of chemical bond which is form due to complete transfer of electron, जो ऐसा बॉन्ड जो मुकम्मल तौर पर एक इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करने से बने from one atom to another atom is called ionic bond. The formation of NaCl is good example of this type of bond. कहता है जो NaCl का जो बनना है वो इसके लिए एक बेहतरीन मिसाल है। मिसाल के तौर पर इन्होंने यहाँ जो हमें एग्जांपल दी है कि जी सोडियम जब क्लोरीन के साथ मिलता है तो बनता है जी सोडियम क्लोराइड। इधर टू क्लोरीन है, इधर एक है, तो उसको बैलेंस करने के लिए टू से मल्टीप्लाई कर दें। अब यहाँ सोडियम टू हो गए तो इसको टू से मल्टीप्लाई कर दें। ये साथ जो है इसके यहाँ मेंशन किया गया एस फॉर यानी ये सॉलिड फॉर्म में है, और ये जो है जी का मतलब है ये गैस फॉर्म में है, और ये एस का मतलब है ये सॉलिड फॉर्म में, यानी ये इनकी फिजिकल स्टेट्स दी गई है। ये इनकी क्या दी गई है? फिजिकल स्टेट्स दी गई। Sodium chloride is a simple compound. कहता है सोडियम क्लोराइड एक सिंपल कंपाउंड है found by sodium and chlorine atom. The ground state electronic configuration of these elements is is. अब इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दी गई है। पहले तो हमने वो दूसरी शेप में दिया था, अब जैसे आपकी बुक में दिया गया हम उसको एक्सप्लेन करते हैं। सोडियम का अटामिक नंबर होता है जी इलेवन और क्लोरीन का अटामिक नंबर होता है सेवनटीन। इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखें जी, one S two, two S two, two P six, three S one. इसी तरह क्लोरीन की लिखें जी, one S two, two S two, two P six, three S two and three P five. या इसको यूँ भी लिखा जा सकता है जैसे आपकी बुक में मेंशन है, हम उसी तरह कर देते हैं ताकि आपको पेपर में लिखने में भी आसानी हो। यहाँ ये सोडियम का एटम है जी, सोडियम के वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉन को हमने डॉट से शो किया है, और इसी तरह हमारे पास क्लोरीन है, क्लोरीन के आखिरी शेल की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को हमने क्रॉस से शो कर रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः और ये एक सात, यानी क्लोरीन के वैलेंस शेल को हमने क्रॉस से शो किया। ये इलेक्ट्रॉन्स हैं बेसिकली, ये क्या है जी, लेविस स्ट्रक्चर डायग्राम के मुताबिक हम इनको डॉट और क्रॉस से शो करते हैं कि जी क्लोरीन के वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, सेवन, और सोडियम के वैलेंस शेल में कितने हैं जी, एक इलेक्ट्रॉन। अगर हमने वैसे भी इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यूँ भी लिखी जा सकती है टू एट सेवन, और सोडियम की क्या है जी, टू एट वन। अब ये वन आखिरी इलेक्ट्रॉन शो किया गया वैलेंस शेल का, इसके ये जो सेवन था ये जो क्रॉस की मदद से आखिरी शेल के इलेक्ट्रॉन्स को शो किया गया है जी। इसको हम यूँ भी लिख सकते हैं, यूँ भी लिख सकते हैं। अब जो बॉन्ड फॉर्मेशन में हिस्सा लेंगे वो ये वाला लास्ट शेल का ये वाला इलेक्ट्रॉन। अब देखें ये जो है एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है, ये वन एस टू यानी के शेल हो गया, ये टू एस टू और टू पी सिक्स ये एल शेल हो गया, पहले में दो दूसरे में आठ पूरे, ये एक्स्ट्रा है, ये इस इलेक्ट्रॉन को लूज करना चाहता है। इसका जो है ये वन के था, ये वाला जो है इसका एल शेल है। अब दो ये और पाँच ये सात, इसको अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए कितने चाहिए, एक इलेक्ट्रॉन, ये वही इलेक्ट्रॉन उसे एक लेता है, इस तरह इसका ऑक्टेट कंप्लीट होता है। नेक्स्ट पेज पे है जी, the frames indicate electron in the valence shell. ये जो हमने फ्रेम बनाए हैं ये वाले, इसको जो है वो ये वाला जो है इसको कहता है, ये इसको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को शो करता है उनके वैलेंस शेल की। सोडियम को डॉट से शो किया और क्लोरीन को क्रॉस से। The frames indicate the electron in the valence shell of these electron. Sodium has only one electron. देखें जी, सोडियम के वैलेंस शेल में कितना इलेक्ट्रॉन है? एक। And chlorine has seven electron. ये क्रॉस वाले गिने कितने हैं? One two three four five six seven. Sodium being electropositive element has tendency to lose electron. अब सोडियम जो है इलेक्ट्रोपॉजिटिव होता है। इलेक्ट्रोपॉजिटिव जो होता है वो मेटल्स होते हैं, उनकी कोशिश होती है कि वो अपने वैलेंस शेल वाले इलेक्ट्रॉन को लूज कर। अब सोडियम की एक इलेक्ट्रॉन लूज करने की सलाहियत है, जबकि क्लोरीन इलेक्ट्रोनेगेटिव है। इलेक्ट्रोनेगेटिव की कोशिश होती है इलेक्ट्रॉन को ले लिया जाए। सोडियम देना चाहता है, क्लोरीन लेना चाहता है। कहता है sodium being electropositive element has tendency to lose electron and chlorine being electronegative element has tendency to gain electron. यानी एक देना चाहता है, एक लेना चाहता है। देने वाला भी खुशी से दे रहा है, लेने वाला भी खुशी से ले रहा है। Therefore they form positive and negative ions. फिर वो क्या करते हैं जी, पॉजिटिव और नेगेटिव आइंस बना देते हैं। कैसे? जैसे देखें, ये जो सोडियम था, ये सोडियम एटम है जी, ये इसके वैलेंस शेल में एक इलेक्ट्रॉन था, आपकी बुक में ऐसे शो किया गया है जी इसको। जब इसने इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया, इसके ऊपर क्या आ गया जी, एक पॉजिटिव चार्ज आ गया, ये इलेक्ट्रॉन लूज हो गया जी। अब इसकी जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है क्या होगी जी, one S two, two S two, two P six, ये थ्री एस, ये एस वन वाला जो इलेक्ट्रॉन ये लूज हो गया। अब ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किसकी बन गई, नियॉन की। सोडियम स्टेबल हो गया। वैसे इनकी विश यही थी ना कि काश हमारी जो है वैलेंस शेल, यानी हमारी जो वैलेंस शेल की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है किन जैसी हो जाए, नोबल गैसेस जैसी। आप देखें जब सोडियम ने अपना एक इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया, one S two, two S two, two P six, ये तो नियॉन वाली बन गई, ये स्टेबल हो गया। सिमिलरली ये हमारे पास क्लोरीन है, ये वाला, इसके वैलेंस शेल में सात इलेक्ट्रॉन थे, दो तीन चार पाँच छः और ये सात। ये एक इलेक्ट्रॉन जो उसने लूज़ किया, ये इसने वो इलेक्ट्रॉन गेन कर लिया, तो अब ये इसके जो बन गए जी एक दो तीन चार पाँच छः सात, और एक जो ये वाला जो इलेक्ट्रॉन, ये डॉट वाला, वो जो उसने लूज़ किया था ये वाला, वो यहाँ आ गया। आप ज़रा क्लोरीन के वैलेंस शेल में गिन के देखें, one two three four five six seven eight, इसका ऑक्टेट कंप्लीट हो गया, ये भी नोबल गैस जैसा हो गया। अब हम इसका लिख के देखते हैं ये किस जैसा है जी, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, और ये हो गया जी आर्गान जैसा। आर्गान क्या जी, ये हमारे पास एक नोबल गैस है, ये उस जैसी इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी। ये भी बड़ा खुश हो गया। इसको आप यूँ भी लिख सकते हैं, ये क्लोराइड आयन, और इसको लिख सकते हैं ये इस तरह सोडियम पॉजिटिव आयन।
क्लियर? अब कहता है by losing one electron from the outermost shell sodium becomes Na positive. जब सोडियम ने अपना वैलेंस शेल का एक इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया तो वो क्या बन गया? Na पॉजिटिव, यानी सोडियम पॉजिटिव आयन बन गया, ये वाला Na positive. And it is left with eight electron in the second shell which will be now become the valence shell. जब इसका जो बाकी शेल बचा अब उसके अंदर कितने हो गए? आठ हो गए, एट हो गए। जैसे ये देखें, जब ये इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया बाकी कितने बच गए? एट। यहाँ भी हमने लिखा था कि ये देखें टू एट वन और एक इलेक्ट्रॉन लूज किया तो टू एट, मतलब एक उसके आठ हो गए। Chlorine atom now also has eight electron in its outermost shell and become chloride ion. Chlorine ने भी एक इलेक्ट्रॉन लिया तो अब इसके वैलेंस शेल में गिने कितने हो गए? One two three four five six seven eight. Both of these atom now change into oppositely charge ion. ये दोनों जो एटम थे, पहले ये सोडियम एटम था, ये क्लोरीन एटम था, अब ये आइंस में चेंज हो गए। किसमें चेंज हो गए? और आइंस भी अपोजिट चार्ज वाले। कौन से वाले? यानी एक तो हमारे पास बन गया सोडियम बन गया पॉजिटिव और क्लोरीन कौन सा बन गया? Negative. Both of these atoms now change into oppositely charged ion. They stabilize themselves by combining with each other due to electrostatic force of attraction between them such as. अब ये दोनों जब ये सोडियम पॉजिटिव बन गया, क्लोरीन नेगेटिव बन गया, तो अपने आप को स्टेबलाइज करने के लिए इनके अंदर एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन पैदा हो जाती है। अट्रैक्शन हमेशा अपोजिट चार्जेस में होती है, सेम सेम में रिपल्शन होती है। उस अट्रैक्शन की वजह से आपस में क्या हो जाते हैं जी? कंबाइन हो जाते हैं और ये आपस में मिलकर ये सोडियम क्लोराइड बना देते हैं, यानी जो कि नमक है, जिसको हम आम ज़ुबान में साल्ट कहते हैं, table salt. It is to be noted that, कहते हैं ये भी नोट करें that valence shell electron take part in this type of bonding. इस तरह की बॉन्डिंग में वैलेंस शेल वाले इलेक्ट्रॉन हिस्सा लेते हैं। While the electron are not involve, other जो इलेक्ट्रॉन होते हैं शुरू वाले शेल्स वाले वो इन्वॉल्व नहीं होते। In such type of reaction heat is usually given out. इस तरह के रिएक्शन में हीट भी रिलीज होती है। The compound form due to this type of bonding is called ionic compound. इस तरह के बॉन्डिंग के नतीजे में जो कंपाउंड बनते हैं वो क्या कहलाते हैं जी? आयनिक, आयनिक कंपाउंड्स। कौन से कंपाउंड कहलाते हैं जी? Ionic compound. आगे ये टेस्ट योरसेल्फ दिया गया जी आपकी बुक में। पहला क्वेश्चन है, कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, why does sodium form chemical bond with chlorine. Sodium जो है क्लोरीन के साथ अपना एटम बॉन्ड क्यों बनाता है? क्यों बनाता है जी? स्टेबलाइज होने के लिए। सोडियम के वैलेंस शेल में एक इलेक्ट्रॉन, वो अपना एक इलेक्ट्रॉन लूज करना चाहता है, नोबल गैस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हासिल करना चाहता है। क्लोरीन के वैलेंस शेल में एक इलेक्ट्रॉन की कमी है, वो भी एक इलेक्ट्रॉन गेन करना चाहता है। सोडियम दे देता है, क्लोरीन ले लेता है, इस तरह जो है वो आपस में मिलकर आयनिक बॉन्ड बना लेते हैं। नंबर टू क्वेश्चन है, why does sodium lose an electron and attain plus one charge. Sodium एक इलेक्ट्रॉन लूज करके प्लस वन चार्ज कैसे हासिल कर लेता है? भाई उसके वैलेंस शेल में एक इलेक्ट्रॉन होता है, वो अपना ऑक्टेट बनाने के लिए एक इलेक्ट्रॉन लूज कर देता है। जब लूज करेगा तो फिर कौन सा चार्ज आ जाएगा उसके ऊपर? पॉजिटिव वन या पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। इसी तरह how do atom follow octet rule. Atom जो है ऑक्टेट रूल पे किस तरह फॉलो करते हैं?
जी, हमजा का क्वेश्चन है कि जी सोडियम के ऊपर पॉजिटिव चार्ज कैसे आ गया और क्लोरीन के ऊपर जो है नेगेटिव चार्ज कैसे आ गया। देखिए बेटा, सोडियम जो है इसका अटामिक नंबर 11 होता है। 11 का मतलब है इसके पास कितने प्रोटॉन थे?
Eleven
11। इलेक्ट्रो प्रोटॉन के ऊपर कौन सा चार्ज होता है?
positive
पॉजिटिव। अच्छा, इसके पास इलेक्ट्रॉन कितने थे?
eleven
11। उनके ऊपर क्या चार्ज होता है?
negative
नेगेटिव। तो नेट रिजल्ट हमारे पास कितना आता है जी? ज़ीरो। यानी सोडियम एटम जब आप लिखते हैं उसके ऊपर कोई चार्ज नहीं होता इसी तरह। लेकिन जब एक इलेक्ट्रॉन लूज कर देता है, जब सोडियम अपना एक इलेक्ट्रॉन लूज कर देता है, आप देखें मैथमेटिकली प्रोटॉन तो उतने ही रहने, फिक्स रहने, वो कितने रहने? प्लस इलेवन।
eleven
अब इलेक्ट्रॉन कितने हो गए?
ten minus ten
Minus ten. Mathematically plus minus minus eleven में से टेन गए तो वन बच गया। अच्छा, बड़ी वैल्यू कौन सी है?
Eleven plus
इलेवन के साथ क्या है? तो पॉजिटिव, तो वही पॉजिटिव आ जाएगा। तो इस तरह जो है हम सोडियम के ऊपर ये वाला जो प्लस या प्लस वन जो है, एक ही बात है, प्लस वन लिखें या प्लस लिखें, ये वो वाला चार्ज है। अब क्लोरीन के ऊपर नेगेटिव चार्ज क्यों है, इस सवाल का जवाब। ये क्लोरीन एटम है जी, क्लोरीन के पास जो है प्रोटॉन होते हैं सेवनटीन, इसका मतलब प्लस चार्ज कितने हैं उसके पास?
Seventeen
अच्छा जी, इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं जी?
minus seventeen
सेवनटीन। अगर इलेक्ट्रॉन है तो वो माइनस हो गया, तो नेट रिजल्ट कितना आ गया? ज़ीरो।
zero
अब जब वो इलेक्ट्रॉन एक गेन कर लेता है, प्रोटीन तो वही, प्रोटॉन तो वही रहेंगे सेवनटीन, इलेक्ट्रॉन जो है पहले सत्रह थे, एक और आ गया उसके पास, कितने हो गए?
अठारह
एटीन हो गए। तो हम लिखते हैं जी इलेक्ट्रॉन हो गए जी माइनस एटीन। अब ज़रा इसको सॉल्व करें, प्लस का सेवनटीन माइनस का एटीन, मैथमेटिकली करें
माइनस वन।
तो वन बचेगा। अब बड़ी वैल्यू के साथ क्या आ रहा है? माइनस, तो उसके साथ भी माइनस। इसी तरह ये क्लोरीन के ऊपर जब वो माइनस वन चार्ज आता है, ये रीज़न है कि सोडियम के ऊपर ऊपर प्लस वन चार्ज क्यों आता है, क्लोरीन के ऊपर नेगेटिव चार्ज क्यों आता है। क्लियर? इसके अलावा देखें, अब खुदा की कुदरत देखें, सोडियम जो मेटल जो है, एक ऐसी मेटल अगर उसको आप पानी में फेंकें, पानी को आग लग जाती है, इतनी खतरनाक। सोडियम मेटल पानी में फेंको, पानी में बम यानी आग लग जाती है थोड़ी देर के लिए, लम्हे के लिए। और अगर क्लोरीन एक ऐसी जहरीली गैस है, अगर इसकी मौजूदगी में कोई बंदा पाँच दस मिनट सांस ले ले, बंदा बेहोश हो जाता है। अगर इससे ज़्यादा अरसा उसमें रहे तो वो उसकी मौत वाक़ हो सकती है। खुदा पाक की कुदरत देखें, अल्लाह ताला की रहमत देखें, जब सोडियम अपना एक इलेक्ट्रॉन लूज़ कर देता है, क्लोरीन अपना एक इलेक्ट्रॉन जो है उस इलेक्ट्रॉन को गेन कर लेता है, तो दोनों के दरमियान में ऐसी इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की वजह से ऐसा कंपाउंड बनता है, यानी सोडियम क्लोराइड, जो हम खाने में ना डालें तो नमक, हमारा खाना टेस्टी। आप ऐसी बिरयानी बनाएं जिसमें नमक ना डालें, देखिएगा कैसा टेस्ट होगा, टेस्ट ही नहीं होगा। तो ये अल्लाह ताला की रहमत है कि कैसी ख़तरनाक जहरीली चीज़ों से कैसी खुश ज़ायका चीज़ें बना देता है, वो सबसे बड़ा खालिक है। Thank you.